हाय गाइस, कैसे हो आप सब। आज मैं बात करने वाला हूँ यहाँ पे joker के फर्स्ट reaction के बारे में, जो कि निकल के आया है। वेनिस में इसका प्रीमियर हुआ था, जिस हिसाब से बहुत सारे लोगों को उन्होंने फिल्म दिखाई WB ने, और फिर बोला गया कि भाई आप ये फिल्म डेफिनेटली 100% आप कहीं पे भी इसको रिलीज़ कर सकते हो। तो इस वजह से वेनिस में इसका प्रीमियर हुआ 2 दिन पहले, और उसके बाद सारी चीज़ें हुई, और जो चीज़ हुई और वहाँ पे फर्स्ट reaction क्या रहा लोगों का, वहाँ के ऑडियंस का और हमारे क्रिटिक्स का, वो सारी डिटेल्स इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो ये वीडियो आप एंड तक ज़रूर देखना। तो ये वीडियो चालू करने से पहले एक क्विक रिमाइंडर, अभी तक आपने अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। joker मूवी जो कि 4 अक्टूबर को हमारे यहाँ पे रिलीज़ होने वाली है इंडिया में, और ये हिंदी में भी आने वाली है, जिस तरह से हिंदी ट्रेलर रिलीज़ भी हुआ है अभी थोड़े दिन पहले ही। तो इसका प्रीमियर हुआ वेनिस फिल्म फेस्टिवल में, जहाँ पे बहुत बड़े फिल्में का प्रीमियर होते ही रहता है। तो ये भी फिल्म का प्रीमियर हुआ। तो वहाँ पे चीज़ क्या हुई, एक चीज़ वहाँ पे हुई कि सारे लोगों ने joker के मूवी की बहुत ही ज़्यादा तारीफ़ की। एक तरह से वहाँ पे मैं बोलना चाहूँगा 8 मिनट का उनको स्टैंडिंग ओवेशन मिला। एक तरह से खड़े रह के उन्होंने सब लोगों ने joaquin phoenix जो इसमें joker का किरदार प्ले कर रहे हैं, उनको एक तरह से वहाँ पे स्टैंडिंग ओवेशन मिला। एक तरह से वहाँ पे जाके लोगों ने तालियां बजाई 8 मिनट तक, जिसका वीडियो आप यहाँ पे अभी देख भी रहे हो। 8 मिनट तक तालियां बजना किसी ऐसे फिल्म के लिए जो कि कॉमिक्स यूनिवर्स से आई है, जो कि कॉमिक्स से आया हुआ कॉन्सेप्ट है, एक तरह से कॉमिक्स से तो नहीं बनाई गई है, अलग टाइप का जॉनरा रखा गया है todd phillips की तरफ से, जो कि इस फिल्म के डायरेक्टर है, जो कि काफ़ी बेहतरीन डायरेक्टर माने भी जाते हैं। बट उनकी ये पहली फिल्म थी जो कि इतने डार्क चीज़ों के ऊपर बनाई गई एक तरह से। वो पहले उसके पहले कॉमेडी फिल्में बनाते थे, जैसे ड्यू डेट भी उन्होंने बनाई है, हैंगओवर भी उन्होंने ही बनाया था। तो उनकी ये बहुत टाइम के बाद आने वाली एक बहुत ही बेहतरीन फिल्म है। और joaquin phoenix भाई, लोग जितना क्रिटिक्स में बोला गया है वहाँ पे, और जैसे ये वीडियो में हमें दिख भी रहा है, ऑसम ऑसम चीज़ होने वाली है। ये बहुत ही ज़्यादा बड़ी हिट रहेगी dc की, अब तक के सबसे ज़्यादा बड़ी हिट होने वाली ये फिल्म रहेगी। joaquin phoenix ट्रेलर में बहुत ही ऑसम दिख रहे थे, जैसे मैंने ट्रेलर reaction किया भी था, वहाँ पे बोला भी था, उनका बहुत ही ज़्यादा डार्क कैरेक्टर बताया गया है एक तरह से, और बहुत ही ज़्यादा ह्यूमरस, बहुत ही ज़्यादा एडवांस लेवल पे जाके उन्होंने सारी चीज़ें की है वहाँ पे। और ख़ुद एक उस joker के भूमिका में ढालने के लिए उन्होंने बहुत ही ज़्यादा मेहनत ली है। ऑब्वियसली बहुत अच्छे एक्टर है वो, इस वजह से उन्होंने मेहनत ली है, जो कि सारे क्रिटिक्स के तरफ से हमें देखने को भी मिल रही है। इसके रोटन टोमेटो पे रिव्यूज़ है 83% के, कुछ 86 या 83% के, जो आगे जाके बढ़ेंगे भी ऑब्वियसली। और IMDb पे भी उसके रिव्यूज़ जल्दी आएंगे, तो मैं उसके भी चीज़ें आपको बताऊंगा आगे वीडियो में।
joker movie awesome movie है और सबसे अच्छी फिल्म है ये dc universe की, ऐसा क्रिटिक्स का बोलना है। यहाँ पे फर्स्ट reaction रिव्यू में उन्होंने यही बोला है कि भाई तुम्हें मिस नहीं करनी चाहिए ऐसी फिल्म और ये फिल्म बहुत ही ज़्यादा हिट होने वाली है, ऐसा क्रिटिक्स का ऑलरेडी मानना है। और ऊपर से joaquin phoenix को, जैसे हीथ लेजर का कैरेक्टर फेमस हुआ था joker का, जो कि डार्क नाइट फिल्म में आया था बैटमैन के, तो वैसे ही ये कैरेक्टर फेमस होने वाला है। जैसे उनको ऑस्कर मिला था, वो ऑस्कर तो ले नहीं पाए क्योंकि उनकी डेथ हो गई उसके पहले ही, मूवी रिलीज़ होने से पहले ही उनकी डेथ हो गई थी। बट यहाँ पे joaquin phoenix को ऑस्कर मिल सकता है, यानी फिर से वो हिस्ट्री दोबारा रिपीट होगी कि भाई जैसे joker को एक तरह से ऑस्कर मिला था, तो यहाँ पे अभी joaquin phoenix को भी ऑस्कर मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा है, जिस हिसाब से 8 मिनट का स्टैंडिंग ओवेशन मिल चुका है। तो आप वेट कीजिए, 4 अक्टूबर को इंडिया में रिलीज़ होने वाली है। इसका रिव्यू शायद से उस दिन आ सकता है या 1-2 दिन बीच में आगे पीछे हो सकता है, देखते हैं। अगर 2 अक्टूबर को ये रिलीज़ करेंगे तो डेफिनेटली आपको 2 अक्टूबर को फर्स्ट डे फर्स्ट शो का रिव्यू मैं यहाँ पे दूंगा। इस वजह से आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, लाइक करना है, शेयर करना है इस वीडियो को दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी पता चले कि joker का रिव्यू आपको जल्दी मिलेगा। तो सारी चीज़ें और डिटेल्स मैं इस चैनल पर देते रहता हूँ, तो इसलिए शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को। और उन लोगों ने बहुत ही ज़्यादा अच्छा बोला है अभी तक joker मूवी के बारे में, तो यही सारी डिटेल्स निकल के आई है वेनेसिया फिल्म फेस्टिवल से। तो ये मैंने आपको बताना ज़रूरी समझा कि भाई क्यों ना एक reaction वीडियो शूट किया जाए। तो बस बने रहिए मेरे साथ, सब्सक्राइब कीजिए Entertainment Weekypedia चैनल को, लाइक और शेयर करना ना भूले। और मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।